16 साल की लड़की जिसने रचा इतिहास, दुनिया की पहली Armless archer बन अपने सपनों को एक नई उड़ान दी है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Kishtwar के दूर दराज गांव लोईधार में रहने वाली sheetal devi की, जिसने वर्ल्ड आर्चरी पैरा चैंपियनशिप में रजत पदक हासिल किया।
He's two tens more than ever now. He's got one.
शीतल, जो पैरा कंपाउंड तीरंदाजी में 18वें स्थान पर हैं, चैंपियनशिप में प्रतिस्पर्धा करने वाली एकमात्र बिना हाथ वाली महिला आर्चर हैं।
So it's a three-point contest with one arrow left.
उन्होंने एक साल पहले ही तीरंदाजी शुरू की थी। शीतल ने अपने फाइनल में काफ़ी हद तक सटीक निशाने लगाए, पर अंत में वो दो अंकों से पीछे रह गई।
Sheetal, sheetal Devi, rather, with her last arrow of the contest.
इसके साथ ही शीतल ने Paralympics 2024, जो कि पेरिस में होने वाला है, उसमें अपनी जगह को पक्का कर लिया है। शीतल, जो अपने पैर से निशाना लगाती है, फाइनल में 140-138 के स्कोर से गत चैंपियन तुर्की की ओजनूर क्शन से final में पिछड़ गई।
Attempt, she's finished brilliantly. This arrow for a gold medal. Eight or higher will be enough.
हम सभी Kishtwar वासियों और भारत की तरफ से शीतल को हार्दिक शुभकामनाएं देते हैं और उम्मीद करते हैं कि वो अपना देश का नाम और ऊंचाई पर लेकर जाए। जय हिंद, जय भारत।